Hello friends, welcome to my channel Eyes Everywhere. दोस्तों, हम में से कई सारे लोग khate Samay Pani पीते होंगे और कुछ लोग khate Samay छाछ पीते होंगे। लेकिन दोस्तों, बड़े लोग कहते हैं कि khate Samay Pani नहीं पीना चाहिए, इससे पेट की अग्नि है वो शांत हो जाती है। लेकिन दोस्तों, छाछ भी एक टाइप का प्रवाही है, लेकिन सभी लोग khate Samay छाछ पीने का आग्रह करते हैं। अब ये सवाल आता है कि अगर पानी पीने से पेट की अग्नि है वो शांत हो जाती है तो वो छाछ पीने से पेट की अग्नि शांत क्यों नहीं हो जाती? ऐसे छाछ के कौन से कारण है, जानने के लिए आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सभी टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों, गर्मियों में छाछ पीना अमृत के समान है। इसमें कैलोरी कम होती है जो मोटापे से दूर रखती है। गर्मी की सीजन में छाछ पीने से शरीर में पानी की कमी नहीं हो पाती। और दोस्तों, खाना खाने के बाद छाछ पियोगे तो इसे जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। छाछ जहां शरीर को ठंडक पहुंचाने का काम करता है, वहीं यह शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद भी होती है। दोस्तों, पहला पॉइंट की बात करें तो छाछ को भोजन के साथ लेना हितकारी होता है। यह आसानी से पचने वाला पेय है। दूसरा पॉइंट की बात करें तो अगर खाना हजम न होए तो भुना हुआ जीरा, काला मिर्च का चूर्ण और सेंधा नमक छाछ में मिलाकर घुट घुट कर पीने से खाना जल्दी पचता है। तीसरा पॉइंट की बात करें तो छाछ में विटामिन सी, ए, ई, के और बी पाए जाते हैं, जो कि शरीर के पोषण के लिए बहुत ज़रूरी है। चौथा पॉइंट की बात करें तो इसमें बाकी तत्वों के साथ साथ कैल्शियम की मात्रा भी काफ़ी होती है, जो हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत काम करता है। पांचवा पॉइंट की बात करें तो रोज़ एक गिलास छाछ पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है और हार्ट अटैक की खतरे की आशंका कम हो जाती है। छठा पॉइंट की बात करें तो छाछ में मिश्री, काली मिर्च और सेंधा नमक मिलाकर रोजाना पीने से एसिडिटी जड़ से साफ हो जाती है। सातवां पॉइंट की बात करें तो कब्ज में छाछ का सेवन किसी अमृत से कम नहीं है। कब्ज होने पर छाछ में अजवाइन मिलाकर पीने से कुछ ही दिनों में यह समस्या से राहत मिलती है।
दोस्तों, इस तरीके से छाछ के सभी तरह से फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, कोई भी गैर फ़ायदे नहीं है। इसीलिए बड़े लोग बोलते हैं कि अगर खाना खाते समय छाछ पियोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों, कई सारे लोगों में ये कन्फ्यूज़न होता है कि अगर छाछ में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो पानी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलो उन पर बात कर लेते हैं। दोस्तों, कई लोगों का कहना है कि खाना खाते समय पानी पीने से शरीर में टॉक्सिन जमा हो जाते हैं, जो कई बीमारियों को न्योता दे सकता है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हेल्थ एक्सपर्ट ने बताया है कि खाने के दौरान पानी पीने से सेहत को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है, बल्कि सभी को खाते समय पानी ज़रूर पीना चाहिए, इससे खाना जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। डॉक्टरों के मुताबिक कुछ भी खाने के दौरान पानी पीना बिल्कुल सुरक्षित होता है, लेकिन सभी को ये बात ध्यान रखना है कि खाने के बाद पानी पीने से बचना चाहिए। दोस्तों, शरीर में बहुत सारे केमिकल होते हैं जो डाइजेस्ट करने में मददगार साबित होते हैं, लेकिन खाने के बाद तुरंत पानी पीने से यह सभी एंजाइम्स पानी के साथ मिलकर डाइजेशन की प्रक्रिया में बाधा डालते हैं। आयुर्वेदिक एक्सपर्ट भी यही बताते हैं कि खाने के दौरान पानी पीने से सेहत को कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन सभी को खाने से पहले और तुरंत बाद पानी पीने से बचना चाहिए, क्योंकि यह शरीर में डाइजेशन की प्रक्रिया को डिस्टर्ब कर देता है। दोस्तों, यह भी माना जाता है कि अगर आप खाना खाते समय पानी पियोगे तो इससे कब्ज की समस्या भी दूर हो जाती है। दोस्तों, पाचन की प्रक्रिया के दौरान कुछ पोषक तत्व शरीर के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, लेकिन पानी पीने से यह प्रक्रिया भी प्रभावित होती है और बहुत कम पोषक तत्व अवशोषित हो पाते हैं। खाना खाने के करीब आधे घंटे बाद पानी पीना चाहिए, क्योंकि हमारा खाना पचने में करीब दो घंटे लग जाते हैं। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि खाना खाते समय छाछ या पानी दोनों में से कौन सा सही है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिससे दूसरों को भी ये बात पता चले। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.